नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज तारीख 24 है, परंतु 20 तारीख को नोटिफिकेशन डाक सेवा से संबंधित, ग्रामीण डाक सेवा से संबंधित जारी हुआ था। कमेंट में भी देखने को मिला था कि डिटेल में एक नोटिफिकेशन के बारे में बता दीजिएगा। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे पूरी vacancy, कैसे क्या फॉर्म भरना है, क्या सारी चीजें हैं उसको लेकर के। तो सबसे पहले तो ये समझिए कि रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट हो रहा है, तो 22/5/2023 से स्टार्ट हो रहा है, आखिरी तारीख 11 जून की है। और एडिट करेक्शन वगैरह के लिए 12/6/2023 से 14/6/2023 है। ये आपकी टोटल दो पोस्ट हैं, जिसमें एक है जिसका नाम है ब्रांच पोस्ट मास्टर और दूसरी जो ए बी पी एम देख रहे हैं, ये वाली जो पोस्ट है इसका नाम है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर। यहाँ पर स्लैब देख लीजिए, 12,000 से लेकर के 29,380 पहले वाले का है, दूसरे वाले का ये दे रखा है। बाकी इसमें समय के अकॉर्डिंग आपकी जो सैलरी होती है वो इंक्रीज होती रहती है, इसलिए ये स्केल दे रखी है। कि पोस्ट वाइज क्या कुछ कार्य हैं या दायित्व हैं ब्रांच पोस्ट मास्टर के, वो यहाँ दिए गए हैं। इसी प्रकार आपका असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर के भी दिए गए हैं, जैसे सेल ऑफ स्टैम्प है, स्टेशनरी है, इसी प्रकार असिस्टेंट करना बीपीएम को, मार्केटिंग प्रमोशन करना, इस तरीके से ढेर सारे कार्य दिए गए हैं। बात करते हैं एलिजिबिलिटी की, तो सभी पोस्ट के लिए मिनिमम एज 18 है, मैक्सिमम एज 40 है। बात करते हैं एज रिलैक्सेशन को लेकर के, तो एस सी एस टी के लिए 5 साल, ओबीसी के लिए 3 साल, ई डब्ल्यू एस के लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है, पी डब्ल्यू डी के लिए 10 साल, साथ में पी डब्ल्यू डी ओबीसी है तो 13 साल और एस सी एस टी भी हैं साथ में तो 15 साल। Certification of format of certificate की बात करते हैं, आपको सबमिट करना पड़ेगा जो भी एज रिलैक्सेशन आप लेंगे। बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, तो आपको 10th पास केवल होना चाहिए और वो भी आपका मैथ और इंग्लिश सब्जेक्ट से जो है आपका होना चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो ज़्यादा नहीं है। यहाँ पर आपको लोकल लैंग्वेज भी जो है वो आनी चाहिए, उसको लेकर के भी यहाँ पर बात की गई है। अदर क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए, साइकिल चलाना आना चाहिए और साथ ही साथ आजीविका के रूप में पर्याप्त साधन होने चाहिए, वो एडिक्वेट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड करके दे रखा है। रिजर्वेशन की बात करते हैं तो एस सी एस टी और O B C, E W D, E W S, P W D category के लिए बात की गई है। इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पर लिखा है कि ये डेट के सामने आपका जो भी नोटिफिकेशन नंबर है उसके अकॉर्डिंग जो है अप्लाई होगा। बाकी यहाँ पर दिया गया है जैसे दोनों पोस्ट के लिए आपका लो विजन है, डीप है, वो सारी चीज़ें। कैसे आप अप्लाई करेंगे तो उसके लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना पड़ेगा। यहाँ पर application receive from any other mode shall not be, यानी कि किसी और माध्यम से आपका जो आवेदन है वो स्वीकार नहीं किया जाएगा। बाकी आपका जो इंस्ट्रक्शन रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड है, पेमेंट फीस है, डॉक्यूमेंट्स है, ये एनेक्सर 5 में दिया गया है। सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात की गई, कैसे सिलेक्शन होगा, तो यहाँ पर बताया गया है मेरिट लिस्ट के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा, यानी कि आपके 10th में अगर अच्छे नंबर हैं तभी आप अप्लाई कीजिएगा, वरना कोई फायदा नहीं होगा। क्योंकि यहाँ लिखा भी हुआ है कि जो आपकी मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी वो कक्षा 10 के नंबर जो होंगे उसी के आधार पर जो है वो बनाई जाएगी। यहाँ पर 4 डेसिमल तक की बात की गई है, क्योंकि पूरा डेसिमल तक में आपकी मेरिट जाती है ना, इसलिए।
जिनके में नंबर और ग्रेड दोनों हैं उनको लेकर के लिखा है कि जो केवल मार्क्स ओनली है उसी के आधार पर आपको अप्लाई करना है। बाकी ग्रेड को लेकर के नीचे देखेंगे तो दिया भी गया है कि ग्रेड ए वन है, इस तरीके से ग्रेड पॉइंट और मल्टीप्लिकेशन फैक्टर। बाकी जो इनका भी सिलेक्शन होगा उसको लेकर के लिखा गया है कि आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और आपका सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी लाना होगा फॉर सबमिशन के लिए, और short list candidate will be allowed total 15 days to submit the document for verification. बाकी जिसमें 10 और 5 दिन का अलग-अलग बांटा गया है, मतलब आपको जल्द से जल्द जमा करना होगा। लास्ट में देखेंगे तो एनेक्सचर 2, एनेक्सचर 3 ऐसे करके दे रखे हैं, इन्हीं में से ही जो भी आपका एप्लीकेबल हो वो आप यहाँ से प्रिंट आउट निकाल करके जो है वो भर सकेंगे। आवेदन फीस की बात करते हैं तो पेमेंट फीस 100 रुपये जो है वो रखी गई है, जिसमें आपका ये जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए। यहाँ पर देखेंगे तो बाकी जो कैंडिडेट हैं फीमेल और साथ ही साथ एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी, इनके लिए कोई भी फीस जो है वो आपका नहीं है। बाकी जब आप आवेदन करेंगे तो रिसेंट फोटोग्राफ और सिग्नेचर आपको अपलोड करने होंगे। फोटो जिसमें 50 के बी से ऊपर नहीं होनी चाहिए और 20 के बी से ऊपर सिग्नेचर नहीं होना चाहिए, ये लिखा हुआ है। ये लिस्ट भी दे रखी है कि जब आपको बाद में प्रस्तुत करना होगा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और टू सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी, उसमें क्या-क्या ले जाना होगा, जिसमें आप अभी से तैयार करके रख लें। Original marksheet, board sheet, original community caste या E W S certificate, original P W D certificate अगर आपका अप्लाई होता है इनमें से जो भी, उसको ही केवल आपको तैयार करना है। Original transgender certificate, date of birth proof, ये सारी चीज़ें। बाकी इसमें मेडिकल सर्टिफिकेट, मेडिकल सर्टिफिकेट जो है वो आपका किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल, गवर्नमेंट डिस्पेंसरीज या फिर गवर्नमेंट प्राइमरी हेल्थ सेंटर, इनमें से जो है वो होना चाहिए। और ये भी लिखा गया है ये आपका कंपलसरी है। बाकी ओरिजिनल डैश डॉक्यूमेंट करके लिखा है। तो सारी चीज़ें हमने बता दी, फिर भी यदि आपका कोई प्रश्न हो तो आप पूछ सकते हैं। आवेदन कहाँ से कर सकते हैं तो मैंने ऑफिशियल वेबसाइट सबसे पहले दिखाई थी, India post G D S online dot G O V dot in. इसके साथ साथ ही आप सरकारी रिजल्ट वेबसाइट पर जाएंगे तो उसमें भी आपको ये भरने को लेकर के दिखा देगा, तो वहां से भी आप भर सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि मेरिट के आधार पर ही है, तो इसमें हाई मेरिट वाले ही आवेदन करें। अगर आपकी मेरिट कम है तो कोई मतलब नहीं है भरने का। तो यही था हमारे इस ओवरऑल अपडेट में। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।